हिमाचल पुलिस में कॉंस्टेबल के 265 पदों की भरती के लिए शारीरिक पुरिक्षा पुलिस ग्राउंड धरम शालम ही शुरू हो गई है ये भरती साथ जुलाई तक चलेगी इस पुलिस भरती में पहली बार उमीद्वारों को किसी भी प्रकार की दस्तावेज अपने साथ नहीं लाने पड़ रहे हैं ऑनलाइन अपलोड किये गए डॉक्यमेंट के अधार पर ही पुलिस उमीद्वारों को यूनिक चेस्ट नमबर जारी किये जा रहे हैं जिसके अधार पर पुलिस मेदान में पहुंचने वाले उमीद्वारों को मातर अपना ऑनलाइन डाउनलोड किया गया एड्मिट कार्ड दिखाना पड़ रहा है मोबाइल एप से ही उमीद्वार की शारीरिक प्रिक्षा की सभी जानकारियां साथ साथ अपलोड हो रही है जिससे किसी भी परकार की कोई हेरा फेरी की गुंजाइश नहीं रहती है जिस तरह भरती परक्रिया के लिए आप्लिकेशन दी गई थी उसी तरह भरती के दुरान भी सारा डाटा एप में ही आपलोड किया जा रहा है डियाइजी संतोष पट्याल खा कहना है कि भरती परक्रिया आज से शुरू करती गई है और यहां पहुंचे सब भी अभियार्थियों को बैतर स्विधाएं देने के साथ साथ पारदर्शी प्रक्रिया लाने के लिए पूरे प्रयास कि जा रही है कि आज हमारे यहां पर जो कांगरा डिस्टिट्स के लिए प्रूट्मेंट है साथ होगी है और बड़े अच्छे तरीके से सेशुली साथ होगी है कि इसका करीब साथ सो के आज पास अवियत्सी जो है हम लोगा आज पुला के रखके हुए तो मॉर्निंग से ही हावारा जो प्रफ्रसेस हो चाली हो गया है और आशा है कि इसको समय बन तरीके से मों उसको कम्प्रीट होगी हुआ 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 हुआ